इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Identi-Cal Tablet हड्डी के जोड़ के पूरक के रूप में कार्य करता है, जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट, विटामिन डी यानी कि कैल्सीट्रियोल और जिंक का एक शक्तिशाली संयोजन होता है। ये हड्डियों के निर्माण और रखरखाव के लिए आवश्यक है। कैल्शियम कार्बोनेट हड्डियों के टूटने को रोकने और निम्न रक्त कैल्शियम स्तर को संबोधित करने में मदद करता है। विटामिन डी कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण में सहायता करता है, जो मजबूत हड्डियों के निर्माण और रखरखाव के लिए महत्वपूर्ण है, जबकि जिंक समग्र विकास और ऊतक स्वास्थ्य में योगदान देता है। ये पोषण संबंधी पूरक विशेष रूप से कम कैल्शियम स्तर वाले व्यक्तियों के लिए डिज़ाइन किया गया है और बुजुर्गों, क्रोनिक गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस से पीड़ित लोगों की हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ बनाए रखने में सहायता करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, कैल्शियम कार्बोनेट हड्डियों के निर्माण और रखरखाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, हड्डियों की क्षति को रोकने और हड्डियों के समग्र स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में मदद करता है। दो, विटामिन डी कैल्शियम और फास्फोरस के अवशोषण की सुविधा प्रदान करता है, जिससे हड्डियों के निर्माण और उन्हें मजबूत बनाए रखने के लिए सही संतुलन सुनिश्चित होता है। तीन, जिंक पिकलिनेट समग्र विकास के लिए आवश्यक है और शरीर के ऊतकों के विकास और स्वास्थ्य में योगदान देता है। चार, यह निम्न रक्त कैल्शियम स्तर वाले व्यक्तियों के लिए आदर्श है, जो कमियों को दूर करने में मदद करने के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करता है। पाँच, Identi-Cal Tablet क्रोनिक गठिया और ऑस्टियोपोरोसिस जैसी स्थितियों में भी हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने में मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।